अंकिता अत्याकान मामले में उत्राखंड पुलिस लगातार सबू जुटाने में जुटी है उत्राखंड के डीजीपी अश्रोकुमार से निज़ स्टेट ने खास पातचीत की अंकिता अत्याकान में आरोपियों को सक्ष सक्ष सजा दिलाने के लिए S.I.T. काम कर रहे ये उनका कहना है निज़ स्टेट समाधातास रिंडसिला ने डीजीपी अश्रोकुमार से खास पातचीत की मेरे साथ डीजीपी अश्रोकुमार सर है सर अंकिता भंडारी मामले को देखा जाए पहले गुमशुदगी से शुरुवात हुई लेकिन जब पुलिस आगे बढ़ती रही तो मुख्या रूपी और उसके सहीयोगी भी ग्रत्तार हुए अब इसमें स्टेटस क्या है सर हम कहा तक पहुँचे देखी स्टेटस यह है कि इसकी जाँच जो है साइटी ने टेक ओवर कर ली है हमारी डियाईजी जो इसके अध्यक्स है रेनों का वहीं पर उसी घटना स्थाल के छेतर में ही उनको कैम्प करने के लिए कह दिया गया है और जो विवेचना के बहुत सारे काम होते हैं जैसे कि CCTV फोटेजिज का अनलसि कोट से सब के बयान लेना तो यह सारे काम यह करेगी अंकीता मामले में पैरवी मश्बूत होगी विवेचना बहुत जबरदस्त होगी और लोग यह चाह रहे हैं कि फांसी की सजाओ हलागी एक कोट ने डिसाइड करना है आप क्या भरूसा देंगे से लिए मैं यह कह सकता ह लगी है और हम जो बेस्ट पोसिबल साक्षे वो इकठा करेंगे कोट में उसके प्रस्तूत करेंगे बेस्ट पैर भी पोसिबल करेंगे हमारा तो पूरा परियास होगा कि अपराद्यों को अधिक्तम दंड दिलवा जा सके और हमारे साथ लगातार चुड़े हुए हैं सहयोगी सुरिंड डसिला सुरिंड रसाइर तोर पर डीजेपी ने भी भरूसा दिया सरकार ने भी भरूसा दिया है लेकिन सवाल विपक्ष को लेकर भी है क्योंकि पूर्मुक्रमंत्री वो भी अंकिता के गाउप पहुचे प पहले दिन से लेकर जब इस केस का खुलासा होता है और आज तक की स्थिटी क्या है देखे बिल्कुल राहूल पहले जिस तरह से मैंने बताया कि 18 तारिक से वो ढूंड रहे थे फिर रेवन्यू पुलिस 20 तारिक को केस रेजिस्टर करती है और उसके बाद 22 तारिक को पुलिस को केस ट्रांसफर होता है इसमें कोई दोराय नहीं है कि पुलिस ने बहुत तेजी से काम किया पुलिस ने सबसे पहले इन लोगों से पुश्टाच की और संदे होने पर 22 तारिक की रात को ही इनको अरेस्ट कर लिया था तेज तारिक को इनसे पुश्टाच में ये पता चला तो तब जाके चीला के बेराज की और चीला नहर की और तलाशा गया फिर पानी रोका गया तो 24 की सुबह अंकिता की डेड बॉडी मिली है और उसके बाद S.I.T. का गठन हुआ है S.I.T. को हेट कर रही है डी आई जी पी रनुका देवी और पूरे मामले की जाच चल रही है एक CCTV फुटेज जो 12 से 15 सेकंड का है वो पुलिस के हाथ लगा है जो बहुत पुखता तोर पे ये बताता है कि इन लोगों ने इस घटना को अंजाम दिया था इसके अलावा वीडियो जो आडियो कॉल्स हैं वो बताती है कि किस तरह के माहौल में वो ची रही थी उस आडियो कॉल से भी बहुत कुछ जाहिर होता है अंकिता का दोस्त जब मुक्यारूपी से बात कर रहा है तो वो चीजों को मैनिपलेट कर रहा है चिपाने की कोशिश कर रहा है और जो चैट वो सोशल मीडिया की जायरी हुई है उन से पता चलता है अंदर का माहौल किस तरीके का था तो बहुत परियाब तो सुमूत पुलिस के पास हैं जिस पर पुलिस पूरी तरीके से देख रही है अभी मामले में तिन सोवाल ये भी है कि जो पिंजरा मिला है उसका क्या कोई रहस सामने आया देखेंगे जो कुछ लोगों से बात हुई है उनका ये कहना है कोई रहस से नहीं और बलकि कुछ लोग ये बता रहे है कि बतक पाले गए थे उस रिजॉर्ट में बतक को रखने के लिए भी बहुत सारे लोगों का यही कहना है कि बतक का पिंजरा था अलाकि ये पुलिस की जाच में चीज़ें आएंगी कि वो बतक का पिंजरा था या किसी और चीज़ का था क्योंकि पुलिस का ये भी कहना है कि बहुत मजबूत पिंजरा वो ऐसा नहीं था तो इसलिए लोग ये बता रहे हैं कि बतक भी उस रिजॉर्ट में रखी गई थी तो उससे वो संबंदित हो सकता हलाकि पुलिस जाच के बाद ये चीज़ें क्लियर करेगी लेकिन एक महत्वपूर्ण बात डीजीपी ने जरूर कही है पोस्ट माडम की जो डिटेल रिपोर्ट आएगी उसमें अगर नए तत्य होंगे तो नए धाराएं शामिल होंगे अलाकि गैंगिस्टर एक्ट की कारवाई इन पर की जा रही है यानि इसके साथ 201 जो शाक्ष मिटाने की इधारा है उसके साथ साथ अब गैंगिस्टर एक्ट की कारवाई भी इनके खिलाफ होगी और अगर पोस्ट माडम में कुछ और चीज़ों का जिक्र होता है तो हो सकत इस मामले में ये भी बहुत जरूरी है कि PCR उनकी ली जाए उनकी पुलिस कस्टडी रिमांड होगी तो वो पुलिस को सकती से जब पूछा जाएगा तो बहुत चीज़ें और बता सकते हैं तो उस पर पूस्ताज भी चल रही है और PCR के लिए आज पुलिस ने एपलाई भी किय था और यही कोशिश है कि PCR इनकी मिल जाए जिसके बाद इनसे और सकती से पुलिस पूस्ताज कर सके जानकारी के लिए जिस तरीके से आपने विस्तार से हर एक जानकारी दर्शकों तक पहुचाई देरादून से बड़ी कवर अंकिता मर्डर केस में विपक्ष हमलावर है कौन अत्र परादी को सेनक्षर देनी का आरूप विपक्ष लगा रहा है कॉंग्रेस ने मर्डर की सी वैजाज की मांगी है अंकिता मर्डर केस कुलेकर कॉंग्रेस प्रुतेश अथ्थक्ष करन महारा ने सरकार पर सवाल खड़े की करन महारा ने कहा कि पुलिस और सरकार अंकिता भंडारी अत्याकान वे अपराधी को से नक्षड दे रही है उन्होंने इसाई प्रफाइल मुडर केस किसी बैजाज की मांग की 18 तारीक को बेटी गायाब होती है और 21 तारीक तक उसकी रिपोर्ट नहीं लिखे जाती जिसमें पुलिस की भूमी का पढ़वारी की भूमी का संदिक्द है और जिस तरीके से प्रसासन ने या मुख्यमंत्री के आदेश पर या विरायक के आदेश पर जो भी आप कहें आदेश पर जिस तरीके से पहां दोजर चलाया है और इस लड़की के रहने वाले कमरे को तोड़ा गया अज़नी की गई है हमारा सिधा सिधा अरूप है कि सबूत को नश्ट करने की नियत से सब क्या गया है और उस वी आईपी को बचाने के लिए एक कारवाई हुई है बीजेपी से संबंद रखने वाला वेक्ती है जिसका रेजोर्ट है और वीजेपी की महला नित्तियों को चिनोती हैं मेरी कि वो क्यों चुप है क्या ये भी वो परचार जगड़ा या जहां भी आंदोलन वो केवल पार्टी देखके करती हैं अगर किसी और में क्या तो अंदोलन करेंगी लेकिन अगर उन्टी पार्टी के लोग अगर कोई कुक्रत करते हैं तो साब सुंग जाता है अंकिता मेरी किस के वाद सरकार सक्त अंकिता हत्याकान के वाद सरकार का बड़ा फैसला अब होटेल और रिसॉर्ट में सरकार निमाली लगाएगी तो अंकिता बंडारी अत्याकान के पाद अब सरकार कई बड़े कदम उठा रही है रिसॉर्ट और होटेल पर सरकार निमाली लाने जा रही है दरसल जिस रिसॉर्ट में अंकिता काम करती थी वो अवैद रूप से बना हुआ था ऐसे में अब सरकार हर रिसॉर्ट और होटेल्स के लिए निमाली बनाने के निर्दीश दिया है ताकि दोबारा ऐसे मामले सामने ना है बड़ी ख़बर उदम सिंग नगर से अंकिता त्यकान के बाद सकती बड़ी जस्पुर में तहसील प्रशासन ने होटेल्स में छापे मारी की कई होटेल में अनिमिता पाई गई रिपोर्ट तैयार हो रहा है दो होटेल को तदकाल प्रशासन ने बंद कराया है रेजिस्ट्रेशन नहीं होने के कारण दो होटेल बंद प्रशासन हर एक होटेल में जाकर जाच परताल करता नजर आया प्रशासन टीम हर एक होटेल में पहुची और चहाने मित्ता पाई गई उसे गतकाल पंद भी कराए गया देके निर्देश में हमारे द्वारा जो जस्पूर की सारी होटलों की चेकिंग की गई थी इसमें की कुछ होटल ऐसे थे जो संदिग्द प्रतीत हो रहे थे तो इसके रिपोर्ट डियम सेर को भीज़ दे जाएगी क्योंकि इसके बाद एक सहीत टीम के द्वारा उसमें इंस पर टूलेटा में किसी का भी रजिस्टेशन नहीं था और उसक्त मिरदेश दे लिए हैं कि एक सब्ता के अंदर कर आँख टूरेजर डिपार्टमने रेजिस्टेशन कर वा दे और दो होटलों को बंद दिर्वाया गया वहें अंकिता मर्यर के इसकवाद राच में उबाल है कई संगठरों ने हत्यारों को खड़ी सजा दिलाने के लिए प्रतर्शन भी किया दो तस्पीर आपको दिखा रहे हैं चमूली और हल्दवानी के तस्पीर लगातार मांग की जा रही है अंकिता के आरोपियों को फासी देने की मांग की जा रही है और तमाम स्प्रोगर के साथ तक्या लेकर लोग महलाए मार्च कर रही है पैदल मार्च हो रहा है नंगे पाव मार्च किया जा रहा है तो लोगों की यही मांग की जल से जल आरूपियों को कड़ी से कड़ी सजा मिल तो जिस तरीके से लगातार प्रदर्शन किया जा रहा है आपको दो तस्पिर दिखाए लफ़ानी में सावाजी कारकरताओं ने S.D.M. कोट तक नंगे पाउ पैदल मार्च किया अंकिता के अत्यारों को फासी की सजा दिये जाने की मांग की महिलाए सबसे आगे समोगे जिस तरह से हम देख रहे हैं कि अंकिता के साथ कितना बुरा सुलूक हुआ है और हमें पता है कि यह किन लोगों ने क्या हुआ है तो यहां आज सभी महीलाओं ने सोचा था कि हमें हलदवानी में जो उनके हत्यारे उसको फांसी दिलाने के लिए हमें यहां पर एक प्रदशन करना चाहिए हम चाहते हैं जब सामने सामने दिख रहा है कि किन लोगों ने हत्यार कि इस तरह से कौन को लोग शामिल रहें तो उनको सीरे एक महीने के अंदर आप सीरे उनको फांसी की सजा क्यों नहीं सुना रहें करेंगा हमको सरकार से सिर्फ यह लेना देना है कि आप न्याई दो प्रत्याश्यों की खिस्मत का फैसला होना है क्योंकि अठाइस सितंबर को वोटों की गिंती होगी अब इंतजार प्रत्याश्यों को 28 सितंबर का होगा जिसने काउंटिंग होगी तो लक्सर से बड़ी ख़वर 335 चुनाओ शांतिपून संपन हुआ मद्दान शाम पाज बिजे तक हुआ तो 335 चुनाओ लक्सर से आपको बड़ी ख़वर बता रहें उस तरीके से अर्थवार जिली में 335 चुनाओ संपन हुआ लक्सर के तस्पीर दिखा रहें बड़ी ख़वर बता रहें 335 चुनाओ यहां संपन हुआ पशासनिक टीम मौजूद रही शांतिपून तरीके से वोटिंग का काम हुआ है देरादूर में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंग्धामी ने सचवाले में लोक निर्माड विभाग की समिक्षा बैठक ली इस तोरान सीम ने अधिकारियों को निर्देश दिये कि तैस समय पर कामों को पूरा किया जाए CM ने सचवाले में लोक निर्माड़ विवाग, NH और भीयारों के प्रदेश में निर्माड़ा दीन और प्रस्तावित कारेों की समक्षा की इसके बाद मानस खंड कोरिडोर को राज सरकार का फ्लैक्शिप कारेकरम बताते वे इसमें प्रस्तावित कामों में तीज जिलाने की निर्देश दिये वहीं बजरंग सेथ को तैस समय पर दिसम्बर 2022 तक पूरा करने की निर्देश CM ने दिये CM ने का कि बैटकों का आउटपुट दिखना चाहिए CM पुषकर सिंधावी ने नंदा गवरा यूचना के तहट पूर्देश की बालकाओ को बड़ा तोफ़ा दिया है CM धावी ने ऐसे हजार बालकाओ के खाते में 330 करोड की राश्री का डिजिटल ट्रांसफर किया है तो नंदा गवरा यूचना केता है तक तहट पूर्देश की असी हजार बालकाओं को सीधे सीधे इस योजना का लाब मिलने वाला है ये धनरासी मिलने वाली है 323 करोड रुपे की धनरासी अभी डिजीटल माद्यम से हस्तांतरीद हो गई वहाँ पर कॉंग्रेस लेशन लिखा हुआ आ गया इसके लिए भी मैं आप सभी को बढ़ाई देता हूँ बड़ी कवर्चंपौत से दुर्गटना ग्रस तोने से बाल बाल बची बस सिख शधालू से भरी थी बस इस वाला के पास का ये मामला पंजाब के पटेंडा से आरहते शधालू गुर्दवारा रीठा साहिब तर्शन के लिए जारहते शधालू बस में सवार सभी शधालू सिरक्षित दो दिन से मलबाने से बादिती ये सड़क तो आपको दिखा रहें किस तरीके से बस का पहिया फस गया गनिवत रही की खाई की तरफ पस खिसकी ने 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 तो बड़ा हसा हो सकता था सिख शधालू से ये बस भरी थी बाल बाल बची honour बस चमपार से बड़ी ख़बार और साथी साथ तसबीर आपको दिखा रहे हैं सिख शधालू से ये बस भरी हुई थी पंजाग के भटिंडा से ये बस आ रही थी बस में सवास सभी शधालू सुरक्षित बताये जा रहे हैं तो बड़ी खबर और साथी साथ तस्वीर आपको दिखा रहा है बड़ी खबर रुद्वप्रियाक से अग्यात वाहने तीन लोगों को ठकर वारी हादसे में दो की मौत एक जख भी तो बड़ी खबर रुद्वप्रियाक से अग्यात वाहने तीन लोगों को ठकर वारी दूत प्रयाद से बता रहे हैं जहां हाथ